प्रभुदेवा की शादी को लेकर पिछले काफी समय से अठकले चल रही है एक लीडिंग वेबसाइट ने चलाया कि प्रभुदेवा ने अपनी ही भानजी के साथ शादी की है अब इसी खबर का एक और पहलू सामने आ रहा है प्रभुदेवा की दूसरी शादी होने नहीं वाली है बलकि हो चुकी है और वो भी लगभग धाई महीने पहले उनके भाई उन्होंने इस बात का खुलासा किया है राजु सुन्दरम ने कि ये जो शादी की अभी खबरे आ रही है पता नहीं कहां से आई है क्योंकि प्रभुदेवा की शादी जो है वो मई में हो चुकी है और वो शादी उन्होंने अपनी किसी भांजी से नहीं की है बलकि हिमानी नाम की मुंबई की एक फीजियो थारपिस से की है जिससे जो है प्रभुदेवा अपना इलाज करा रहे थे वही हिमानी जो है प्रभुदेवा के साथ मार्च में ही चिन्नई में शिप्ट हो गई थी लॉकडाउन के समय दो महिने लेविन में रहने के बाद जो है दोनों ने मई में शादी कर ली और हिमानी जो है प्रभुदेवा के मम्मी पापा से मैसूर में जाकर भी मिली थी तो यह जो खबरे आई कि उनकी भानजी के साथ शादी है, तैयारिया हो रही है तो आप उनके भाई ने कहा कि पता नहीं यह खबरे कैसे लीडिंग वेबसाइट ने शापी, हाला कि प्रभुध की शादी जो है दो महिने पहले हो चुकी है। ये प्रभुदेवा की दूसरी शादी होगी, पहली शादी रामलत्रा के साथ होई थी, जिससे उन्हें तीम बच्चे हैं, जिसमें से एक का कैंसर की वज़े से निधनों किया था, वही साउस्टार, नयंतारा के साथ जो है, जब प्रभुदेवा का अफेर था, तब उनकी अ कि मालए प्रभुदेवा का अव्रभुदेवा मत बच्छिवा का ओर् desireभुदेवा था में तिससे नितुम ऑसादी होगी, झालत थाया होगी, जिससे रपया का वकश्भुदेवा कि उनकी शेणतों के प्रभुदेवा होई तनOOOO मिया को पीज वेता हैं, जिससे अश